नमस्ते दोस्तों, Puchhe Apna Sawal में आप सभी का स्वागत है मेरे यानी कि अंशु कुमार के साथ। दोस्तों, Puchhe Apna Sawal में आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हमारे एक्सपर्ट देते हैं आपके हर सवालों के जवाब। तो अगर आपका भी है कोई सवाल तो तुरंत फ़ोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर जी सी श्रोत्रिय जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
तो दोस्तों, अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और फोन लगाते हैं Vijay kumar जी को, जो कि bihar के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
मेरा सवाल यही आता है कि मुझे ऑर्गेनिक खेती करना है।
जी।
बताइए कि माने हम कहाँ से इसका प्रशिक्षण लें या क्या करें?
ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप ये सोच रहे हैं कि आपको ऑर्गेनिक यानी जैविक खेती करनी है। तो जैविक खेती थी तो अपने आप में एक पद्धति है, और अगर आप प्रामाणिक जैविक खेती करना चाहते हैं जहाँ कि आपको एक सर्टिफिकेट लेना होता है कि हाँ वास्तव में मेरी खेती एक जैविक खेती है, तो उसका प्रमाणीकरण करना होता है।
जी सर। जी। जी।
तो उसमें तो एक लंबा कार्यक्रम है जहाँ आपको लगभग तीन साल तक कोई रासायनिक, चाहे वो खाद हो चाहे वो पौध संरक्षण रसायन हो, इसका उपयोग नहीं करना होता है।
कहाँ से सर?
और उसके बाद एक पूरी पद्धति जिसमें आप किस तरह से अपने पौध पोषक तत्व डालेंगे, किस तरह से पौध संरक्षण करेंगे, ये सारा जानकारी होती है।
जी।
कौन से फसल चक्र अपनाएंगे कि आपके भूमि की उर्वरा शक्ति बनी रहे, कौन कौन से जैविक खाद डालेंगे।
जी जी। जी।
और सबसे बड़ा उद्देश्य ये होता है कि आपकी लागत कम हो और उत्पादन बढ़ता रहे।
जी।
अगर लागत कम है, इसका मतलब आपके पास जो जैविक खाद के संसाधन हैं, चाहे वो खाद बनाना है, चाहे नीम पर आधारित जो हमारी पौध संरक्षण रसायन बनाना वो है, तो वो आप अपने स्वयं के संसाधनों से बनाएंगे तो जैविक खेती, खेती का लाभ मिलेगा और आपको बाहर जो बाजार में कृषि आदान लेने का जो खर्चा है वो नहीं करना पड़ेगा।
जी। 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 जी।
तो हम बाजार के रासायनिक खेती पर निर्भर न होकर के कुछ ऐसा करें कि हमारे खेत में ही उर्वरा शक्ति बनी रहे, जो हम अपने फसल चक्र या जैव उर्वरक जिसको राइजोबियम या राइजो एजोटोबैक्टर या पीएसबी, इनका टीका लगा के कुछ हम पोषक तत्वों का प्रबंधन करें, हरी खाद लगाएं, देशी खाद, गोबर की खाद बनाएं, केंचुआ की खाद बनाएं, ये सारी चीज़ें उसमें समावेश होती है।
जी। जी।
उसी तरह पौध संरक्षण के लिए कि हम क्या करें, आ, कैसे हम कीड़ों को आकर्षित करने के लिए फेरोमोन ट्रैप्स लगाएं ताकि हमको कीड़े वहाँ आके मर जाएं और रसायन का कम उपयोग करना पड़े।
ठीक।
कैसे हम पीला कार्ड लगाएं ताकि हमारे जो कीड़े हैं वहाँ आके चिपक जाएं और वो फसल को नुकसान न पहुंचाएं और रसायन का उपयोग न करना पड़े।
जी जी। जी।
तो एक पूरी पद्धति है जिसमें फसल चक्र, हमारे संसाधनों का उपयोग, ये सारी बातों का समावेश है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपने जब जैविक खेती कर ली और आपका इतना अच्छा उत्पाद आया जिसकी गुणवत्ता बहुत अच्छी है, तो उसको जो बाजार भाव मिलना चाहिए वो कौन लेगा?
जी। जी। जी जी।
तो एक बाजार से भी हमें तय करना ज़रूरी है कि हम अगर प्रमाणित हुआ तो, तो कहने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप कहते हैं कि मेरा फिर भी जैविक खेती पे आधारित है, तो उस प्रामाणिकता के साथ हमें किसी को बाजार को देना है तो वहाँ हमें सही मूल्य मिल रहा है नहीं, ये देखना है। तो ये बहुत ज़रूरी है।
जी जी।
इसके लिए आप अकेले प्रमाण नहीं ले सकते क्योंकि ये एक बहुत खर्चीला है प्रमाण पत्र लेना। तो कुछ लोग मिल करके अगर आप अपने किसान संगठन बनाएं और सारे ये लोग प्रयत्न करें कि हम पूरा गांव या पंद्रह बीस किसान मिल करके जैविक खेती करेंगे, तो वो जो फीस देनी पड़ती है, जो शुल्क लगता है प्रमाण लेने का, वो एक पर भार नहीं पड़ेगा।
जी जी। जी।
और आप एक संगठन के रूप में अगर प्रमाणित अपना रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो आसानी रहेगी।
जी सर, कोई और सवाल?
और कोई सवाल नहीं है, धन्यवाद।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, तरुण जी से, जो कि हरिद्वार में रहते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी मैम बोलिए।
सर आपका सवाल आया था।
मेरा सवाल ये है जो लक्की बैम्बू होता है अपना, इसकी फार्मिंग कर स्टार्ट करनी हो मतलब उत्तर भारत में, तो ये इसकी क्या प्रक्रिया है?
जी। जी। जी।
ये बांस की खेती निसंदेह आप कर सकते हैं, आ, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि आ, अगर बहुत आप तो उत्तराखंड में हैं और नीचे ही हैं, आ, अगर बहुत ऊपर गए तो शायद नहीं कर पाएँ जहाँ बर्फ़ बर्फ़ गिरती है या आ, जो हमारा तापमान है वो पंद्रह डिग्री या उससे कम औसतन रहता है, तो वहाँ थोड़ी मुश्किल होती है। लेकिन नीचे तराई एरिया में और यहाँ तक तो कोई आसानी से इसकी खेती की जा सकती है।
लेकिन सर इसका यहाँ पे बीज नहीं मिल पाता ना उत्तर भारत में, जरा हरिद्वार जिले में।
देखिए बीज चूँकि आमतौर पे ये नहीं है तो आपको जहाँ ये उग रहे हैं वहाँ से इसके राइजोम कंद लेने पड़ेंगे ताकि आप वो उनको लगाएं, बीज से नहीं होगा ये, वहाँ से कटिंग्स लानी पड़ेंगी, कंद लाने पड़ेंगे।
कटिंग ला के। अच्छा अच्छा, तो मतलब डायरेक्ट मिट्टी में लगा दें या फिर कोको पीट में या फिर पानी में कर?
जी। नहीं, मिट्टी में भी लगा सकते हैं। अगर आप उनको पहले अपनी नर्सरी तैयार करना चाहते हैं और फिर बदलना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं।
ततैया एक रोग आता है, ततैया बहुत रोग आया हुआ है फिलहाल आम के ऊपर।
उसमें तो जो साधारण आपके कीटनाशी हैं वो छिड़काव करने हैं, उसमें कोई विशेष बात नहीं है। चाहे आप मेलाथियान जैसे आम कीटनाशक से भी उसको दूर कर सकते हैं। दिक्कत यही आती है कि ऊंचाई पे चूंकि होते हैं तो प्रभावशाली ढंग से अगर आप छिड़काव करेंगे जो पूरे पौधे को ले सके तो इसका नियंत्रण हो जाएगा।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, Solanki vikram जी से, जो कि गुजरात के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से, पूछे अपना सवाल।
मेरा सवाल यही था मैडम कि मैंने ग्रीन द्राक्ष मांगी थी यहाँ की लोकल नर्सरी से, तो उसने ब्लैक अंगूर की दे दी। इसकी पत्ती में कौन सा फर्क पड़ता है कि ये ब्लैक वाली पत्ती है या ब्लैक वाली है और वो ग्रीन वाली है अंगूर?
जहाँ से हमें कोई भी पौधा लेना है तो वो हमें सबसे पहले तो प्रामाणिक जगह से लेना चाहिए।
हाँ, अच्छा जी।
आप भावनगर में हैं, जूनागढ़ कृषि विश्वविद्यालय आपका सबसे पास है, तो वहाँ का जो बागवानी विभाग है, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट, वहाँ से संपर्क करें तो ऐसी जगह प्रामाणिक संस्था से आप लेंगे तो आपको सही बीज और सही कलम या सही पौधा मिलेगा।
हाँ, भावनगर में। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, मिल जाएगा।
बाज़ार से हम कोई विश्वसनीयता नहीं दिखा सकते। तो मेरा तो यही है कि आप जो भी कलम लें, देखने से हमें ये नहीं पता लगेगा कि ये पौधा किस किस्म का है।
बराबर। अच्छा,
हमें जो पौधे की अनुवांशिकता है वो तो विश्वसनीय स्रोत से ही प्राप्त होगी।
और जूनागढ़ तो सर बहुत दूर है, लेकिन एक दो पौधा लेना है तो ये लोकल नर्सरी में से लेना पड़ेगा ना।
यहाँ अगर आपका जो बागवानी विभाग है वहाँ भी संपर्क कर लें, उनकी भी नर्सरी होंगी, तो सरकारी नर्सरी से लेंगे तो भी आपको प्रमाणिक चीज़ ही मिलेगी।
हाँ,
अगर उनके पास वो किस्म नहीं हुई तो वो मना कर देंगे।
हाँ, तो सर।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों फिलहाल यहाँ वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ और कॉलर से, लेकिन यहाँ एक छोटा सा ब्रेक।
जीरे के अंदर लटों का प्रकोप है। जी।
डाईमिथाइड तीस सी पाँच सौ मिलीलीटर दवा लें और 200 लीटर पानी में घोलें और एक एकड़ क्षेत्र पर छिड़काव करें।
अच्छा। जी।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है Puchhe Apna Sawal में, जिसमें आप हमसे खेतीबाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हमारे एक्सपर्ट देते हैं आपके हर सवालों के जवाब। दोस्तों आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, जो कि राजस्थान के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी बोलिए।
जी सर, आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
जी हमारे मतलब जीरे के अंदर लटों का प्रकोप है।
नम रहा तो शायद ये आ गई हैं हरी और काली लटें। इनको आपको अगर मिटाना है, कुछ आपने स्प्रे किया था, दवा छिड़की है या बिल्कुल ही नहीं छिड़की?
हाँ जी। बिल्कुल नहीं छिड़की है साहब, आपका इंतजार कर रहा हूँ। जी।
डाईमिथाइड तीस सी पाँच सौ मिलीलीटर दवा लें और 200 लीटर पानी में घोलें और एक एकड़ क्षेत्र पे छिड़काव करें।
अच्छा। जी। जी।
और अगर ज़रूरत हो तो 10 दिन बाद फिर इसका छिड़काव कर दें। अभी किस अवस्था पे है आपका जीरा?
ठीक सर। जीरा अभी फूलों पे है।
हाँ, तो अभी ये उचित समय है, क्योंकि बाद में जब जीरा बन जाएगा तो, तो थोड़ी मुश्किल आएगी।
जी।
तो अभी उचित समय है, आप ज़रूर कीट नियंत्रण कर लीजिएगा।
जी। ठीक।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए।
ठीक सर।
सर, जीरे की खेती जो भारत में है वो कहाँ कहाँ सबसे ज़्यादा होती है?
गुजरात और राजस्थान।
जी।
गुजरात में जो और शुष्क इलाका है, थोड़ा सा हाँ, ऐसा जहाँ नमी नहीं है वातावरण में ज़्यादा, क्योंकि नमी होते ही इस पर रोग ज़्यादा आ जाते हैं।
मतलब जलवायु जो है वो इसके लिए। जी।
तो राजस्थान के पाली, नागौर, सिरोही, जालोर ये ज़िले, और उधर गुजरात के मेहसाना और ये ज़िले जो राजस्थान से लगते हुए हैं, और ऊंझा सबसे बड़ी मंडी <laughs> जीरे के लिए होती है, तो ये वहाँ का ज़्यादा आम फसल है।
हम्म। जी जी। जी सर। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, शक्ति जी से, जो कि कर्नाटका के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
बोलिए मैडम।
जी सर, आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
मैं मुर्गी फार्म करना चाहता था जो अपने बाग में, खेत में, तो उधर मुझे वो लाइसेंस नहीं दे रहे।
जी।
आपके यहाँ एक विभाग है पशुपालन और पशु चिकित्सा विज्ञान विभाग, तो इसके आप डिस्ट्रिक्ट एनिमल हस्बेंड्री ऑफिसर, उनसे थोड़ा संपर्क करें, वो आपको सही जानकारी देंगे।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
अभी जो आपके सरकार ने रूल बनाया है उसमें ज़मीन के कागजात, पहचान पत्र, जाति का प्रमाण पत्र और बैंक का नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट कि आपके पास कोई कर्ज नहीं है, ये सब लेकर के जाने पे वो देंगे।
हाँ। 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 हाँ हाँ वो तो सब कुछ है सर। हाँ।
तो एक लंबी प्रक्रिया उन्होंने डाल दी है, थोड़ी और जानकारी लेकर के कि क्या क्या कागजात चाहिए जिसकी वजह से आपको ये मिल जाए लाइसेंस, ये देख लीजिएगा और वो कागजात लेकर के तभी आप कार्रवाई करें।
हाँ। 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 हाँ।
जी सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, जो कि पंजाब के रहने वाले हैं, पपिंदर जी। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
जी मैं बात
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी हाँ जी।
जी सर, पूछिए अपना सवाल।
मुर्गी फार्म का पूछने का था, अगर फार्म बना हुआ है तो उसमें फिर आगे आगे पैसा मेरा लगेगा या मेरे को कंपनी मतलब कि मुर्गी उर्गी देगी उसको?
जी
सबसे पहले तो जो मुर्गी पालन आप करना चाहते हैं उसके लिए जानकारी ले लीजिए, अपना कैसा उसका मुर्गी का घर बनाएंगे और आपको एक दिन पुराना बच्चा कहाँ मिलेगा ये जानकारी ले लीजिए।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी जी। हाँ जी हाँ जी।
और आपके यहाँ कृषि विज्ञान केंद्र होगा, वहाँ पर पशुपालन विशेषज्ञ बैठे हुए हैं, या जिला का जो आपका पशुपालन डांगर वाला महकमा है, डंगर वाला, वहाँ जाके उसमें भी पोल्ट्री डेवलपमेंट ऑफिसर हैं विशेषकर, तो वो आपको सूचना दे देंगे कि आपको कहाँ से मिल सकती है एक दिन की बच्ची और कौन सा किस्म का चाहिए, वाइट लेग हॉर्न चाहिए या और कोई चाहिए।
हाँ जी। हाँ हाँ हाँ।
अगर लुधियाना जा सकें और वहाँ यूनिवर्सिटी से पूछ सकें तो वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। अगर उनके पास भी चूज़े एक दिन पुराने जो मिलते हैं ताकि आराम से आप उनको ला करके और पालन कर सकें, और क्या-क्या टीका लगवाना ज़रूरी है ताकि चूज़े स्वस्थ रहें, तो ये जानकारी आप ले सकते हैं वहाँ से।
हाँ जी हाँ जी हाँ।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए।
शुक्रिया शुक्रिया।
तो दोस्तों, ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ और कॉलर से और देंगे उनके सवालों के जवाब, लेकिन यहाँ एक छोटा सा ब्रेक।
जी, मैं होलस्टीन फ्रीजन्स का डेयरी फार्म मैम जी खोलना चाहता हूँ और उसका ट्रेनिंग कहाँ पे हमें मिल सकता है?
देखिए, आपका जो कृषि विभाग है और पशुपालन विभाग है, वहाँ से ये जानकारी मिलेगी।
जी जी। जी जी।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है puchhe apna sawal में, जिसमें आप हमसे खेतीबाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हमारे एक्सपर्ट देते हैं आपके हर सवालों के जवाब। तो दोस्तों आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, लीही जी से, जो कि अरुणाचल प्रदेश के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
बोलिए मैम जी।
सर, हम आज आपकी बात अपने एक्सपर्ट से करवा रहे हैं, तो आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
जी, मैं होलस्टीन फ्रीजन्स का डेयरी फार्म मैम जी खोलना चाहता हूँ उस और उसके लिए कहाँ से होलस्टीन फ्रीजन्स इंडिया में मिल सकते हैं और उसका ट्रेनिंग कहाँ पे हमें मिल सकता है?
आपका जो कृषि विभाग है और पशुपालन विभाग है, वहाँ से ये जानकारी मिलेगी।
जी जी। जी जी।
और जो अच्छी नस्ल की गायें आप लेना चाहते हैं, आपके यहाँ जर्सी और होल्स्टन दोनों नस्ल कामयाब हो सकती है क्योंकि अच्छा वातावरण है आपका।
जी जी।
जी जी।
तो एटानगर में अगर आप पता करेंगे कि उनके कौन-कौन से संस्थान हैं, खास करके विभाग से, विभाग के कई कार्यक्रम चल रहे हैं, आप उनसे संपर्क करेंगे। डेयरी का जहाँ तक सवाल है और अच्छी गुणवत्ता वाली गाय लेने का सवाल है, सबसे बढ़िया स्रोत जो है जहाँ गाय मिलती है वो हमारा national dairy research institute NDRI Karnal Haryana में है।
जी।
लेकिन आपके लिए ये बहुत दूर होगा, तो स्थानीय जगह कहाँ ये मिल सकती हैं और कौन सा ऐसा स्रोत है, ये आपको विभाग से ही सूचना मिलेगी, तो वहाँ आप संपर्क कर लीजिए।
जी जी। जी। जी।
अन्यथा आपको जो हमारे आईसीआर के इंस्टीट्यूट हैं वहाँ से, और यूनिवर्सिटी में आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी है, आपके यहाँ सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी है जो नॉर्थ ईस्ट के लिए ही है, तो वहाँ पर भी पशुपालन विभाग में कर लीजिए कि क्या उनके पास बेचने के लिए ये सुविधा उपलब्ध है और ट्रेनिंग के लिए भी उनके पास ज़रूर कार्यक्रम है।
जी। जी। जी जी जी।
जी सर, कोई और सवाल?
हैचरी लगवाना चाहता हूँ। हैचरी के लिए मुझे खुद को ट्रेनिंग में जाना जाना चाहता हूँ।
ज़रूर अपने विभाग में, कृषि विभाग में ही आप पता कर लें कि वो कब इस तरह के कार्यक्रम आयोजित करना चाह रहे हैं, तो वो आपको बता देंगे।
जी सर, मेरे यहाँ से अरुणाचल में इतना बने, it is a very remote area in India, तो even departments are not up up to date ma'am.
तो फिर आपको बाहर आना पड़ेगा। अगर गुवाहाटी तक आ सकते हैं, आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी तक आ सकते हैं, जोरहट तक आ सकते हैं, या फिर नीचे आ सकते हैं मैदानी इलाके में, तो बरेली में जो हमारे इंस्टीट्यूट है वहाँ मिल सकता है।
जी, मैं बाहर आना चाहता हूँ, मैं बाहर आना चाहता हूँ। जी। जी जी। जी
एक बार कृषि विज्ञान केंद्र पर भी ये कर लीजिएगा कि क्या वो, वो इस तरह की सुविधा दे रहे हैं।
जी जी।
नीचे अगर मैदानी इलाके में आएंगे तो तो काफ़ी इंस्टीट्यूट हैं और काफ़ी संस्थाएं हैं जहां ये ट्रेनिंग हो सकती है, लेकिन अगर आसपास ही अगर आपको जगह मिल जाए तो बहुत अच्छी रहेगी, सुविधाजनक रहेगा आपको।
जी जी। जी जी। जी जी जी।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए।
मैं मैं।
तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, प्रेम प्रकाश जी से, जो कि राजस्थान के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
ऑनियन कल्टीवेशन कब किया जाता है राजस्थान कोटा में?
प्रेम प्रकाश जी, ये मुख्यतः तो रबी की फसल है, कुछ किस्में ऐसी भी है जो आप खरीफ में भी लगा सकते हैं। ठीक है, आप कोटा में किस जगह से हैं?
बोरखेड़ा के पास।
तो बोरखेड़ा में तो आपका कृषि विश्वविद्यालय ही है और कृषि अनुसंधान केंद्र भी है, तो वहाँ भी संपर्क करें।
और राजस्थान के लिए जो किस्में वहाँ से सिफारिश है विश्वविद्यालय से, राजस्थान ऑनियन एक, आर ओ एक, आर ओ उनसाठ, आर ओ दो सौ बावन, आर ओ उनसाठ और दो सौ बावन खरीफ में भी लगाई जा सकती है। तो ये बीज आपको मिल सकता है। कैसे खेती करें ये जानकारी भी उन आपको मिल सकती है। तो आप तो बोरखेड़ा में जो विशेषज्ञ हैं उनसे सीधा संपर्क कर लीजिए, बीज भी वहाँ से प्राप्त हो जाएगा। या फिर आप राष्ट्रीय बीज निगम के जो अधिकृत वहाँ विक्रेता हैं उनसे प्याज का बीज लीजिए।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल पूछने के लिए। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि आप हमसे फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के ज़रिए भी जुड़ सकते हैं। हाल ही में west bengal से हमारे साथ ईमेल के ज़रिए अनुपम जी जुड़े थे। ये कल्टीवेट करना चाहते हैं मूंग बीन और तिल, तो कौन से सीज़न में जो है वो इसकी खेती कर सकते हैं? साथ ही में ये ये भी जानना चाहते हैं सीड के बारे में, दोनों के सीड्स के बारे में जानना चाहते हैं, क्वांटिटी फर्टिलाइज़र्स का कितना इस्तेमाल किया जाए एक एकड़ के हिसाब से।
मुख्यतः ये दोनों फसलें जिनकी उन्होंने बात की है वो खरीफ की फसल है, मूंग भी और तिल भी।
जी। जी।
मूंग को आप बैसाखी मूंग के तौर पे या समर मूंग की तरह गर्मी की ऋतु में भी लगा सकते हैं।
जी।
तो इनकी किस्में जो पश्चिमी बंगाल और ख़ास करके उनके क्षेत्र के लिए सिफारिश जिन किस्मों की की गई है उसमें पी डी एम एक सौ उनचालीस, पूसा विशाल, एक और किस्म है पी डी एम चौवन, इसको मोती के नाम से भी जानते हैं।
जी। जी।
एक दूसरा समर मूंग लुधियाना जो अभी आप लगा सकते हैं एस एम एल छः छः आठ, सम्राट भी एक किस्म है। तो इन किस्मों में जो वहाँ उपलब्ध है उन किस्मों को लेना होगा।
हम्म। जी।
राष्ट्रीय बीज निगम से ले लें, उनके अधिकृत विक्रेता से, या जो वहाँ कृषि विभाग है वहाँ है या विश्वविद्यालय है वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
तो मात्रा इसकी होती है एक एकड़ में मूंग की करीब आठ से दस किलो।
जी।
और जैसा कि हमारे सभी किसान भाई जानते हैं, मूंग एक दलहनी फसल है, तो ये हवा से नाइट्रोजन ले सकती है, तो नाइट्रोजन की मात्रा कम रहती है, लेकिन इसको फास्फोरस और गंधक की मात्रा ज़्यादा चाहिए।
जी। जी।
खास कर गंधक की सिफारिश पश्चिमी बंगाल में की गई है। तो एक एकड़ के लिए यदि आप 35-40 किलोग्राम डीएपी और लगभग 150 किलोग्राम जिप्सम का उपयोग करें बुआई के समय, तो इसके लिए एक संपूर्ण खुराक मिल सकती है।
जी। जी।
तो ये तो इसके लिए उर्वरक की बात हुई, बीज की मैंने आपको बताई मात्रा। जहाँ तक पानी का सवाल है, पानी तो खरीफ की फसलों में वर्षा पे निर्भर करेगा और गर्मी में आपको पानी ज़मीन की पानी में कितना ठहर पाता है उसके हिसाब से हमें देखना पड़ेगा।
जी।
तो 10 से 15 दिन जब भी ज़मीन सूखने लगे गर्मी के मौसम में, तब सिंचाई कर देना ज़रूरी है। तो शोधन, अच्छा शोधन की जो बात है इसमें हमें दो तरह के काम करने होते हैं।
सर, बीज का शोधन कैसे करें? जी। जी।
एक तो ये कि बीमारी के रोग के लिए शोधन है, और दूसरा ये कि हवा से नाइट्रोजन ये ले सके इसलिए राइजोबियम का शोधन भी करते हैं, उपचार जिसको बीजोपचार कहते हैं।
जी।
तो बीजोपचार थायरम या कोई भी बीज उपचारक से एक या दो ग्राम प्रति किलोग्राम बीज के हिसाब से एक साधारण सी डोज है, उसको काम में लेना होता है। और उसके बाद फिर राइजोबियम का टीका लगाएं।
जी।
तो राइजोबियम का टीका आमतौर पर मिलता है बाज़ार में, ये जाके कहें कि हमें मूंग के लिए चाहिए, क्योंकि अलग-अलग फसलों के लिए अलग-अलग टीका होता है।
अलग अलग जी।
तो इस तरह से बीजोपचार करें। बीजोपचार जब आप करते हैं तो थोड़ा सा गीला होता है, तो एक बार छाया में सुखा लें और तुरंत उसकी बुआई करें।
जी। और सर उपज प्रति हेक्टेयर?
उसकी उपज प्रति एकड़ रहेगी छः से आठ क्विंटल।
जी।
तो अच्छी खेती करें और अच्छी उपज लें, पूरी खुराक दें और सिंचाई का ध्यान रखें।
जी। तो अनुपम जी, आशा करती हूँ कि आपके सवालों के जवाब मिल गए। हमसे जुड़ने के लिए और इस सवाल पूछने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आप लोगों से एक और निवेदन है कि आप अगर किसी भी तरीके से हमसे सवाल पूछते हैं फेसबुक के ज़रिए या फिर व्हाट्सएप के ज़रिए या फिर मेल के ज़रिए, तो आप अपना डिटेल लिखना ना भूलें, अपना नाम, अपना कॉन्टैक्ट नंबर और आप बोल कहाँ से रहे हैं ये ज़रूर लिखें। सर, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी है हमारे सभी कॉलर्स को, हमसे जुड़े और आपने इतनी सारी जानकारियाँ हमें दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों, इसी के साथ अगर आप भी पूछना चाहते हैं खेती-बाड़ी या पशुपालन से जुड़े हुए कोई भी सवाल, तो तुरंत फ़ोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के ज़रिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात कुछ नए सवालों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Green TV. नमस्ते।